नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप बालक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। यहाँ पे देखिएगा, ये जो मिडिल फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग होता है इसको भाग्य स्थान कहते हैं, कर्म स्थान कहते हैं, शनि का स्थान कहते हैं, ठीक है ना। और जो ये रिंग फिंगर है, इसके नीचे का स्थान जो मूल है, इसमें सूर्य देवता निवास करते हैं, इसीलिए उसको सूर्य का पर्वत कहते हैं, सन माउंट कहते हैं। आपकी हथेली में ज़रा ध्यान से अगर आप देखें तो इस तरह से एक रेखा निकल करके सूर्य की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है। भले ही इस टाइम सूर्य ठीक नहीं है तो आपको सफलता नहीं मिल रहा है, आपका मन भटक रहा होगा, कभी कुछ करना चाह रहे हैं, कभी कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन जो चीज़ आपके लिए बनी है आप उस चीज़ को नहीं कर पा रहे हैं। अगर ग्रहों की स्थिति ऐसी रही तो आपको जीवन में स्टेबिलिटी मिलना बहुत मुश्किल रहेगा, ठीक है ना। तो आपको गाइड करने वाला कोई ना कोई चाहिए। अगर आपको समय पे किसी ने गाइड कर लिया तो आप अपनी जीवन काल में बुलंदियों को छुएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये रेखा किसका प्रभाव पड़ रहा है? शनि का और सूर्य का। आगे पड़ेगा सूर्य का, बहुत अच्छा, अभी उतना नहीं पड़ रहा है। तो कहीं ना कहीं आप जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में कार्य करें तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी। किन क्षेत्रों में? जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्रों में। और ये रेखा आपको जीवन काल में रहस्यमय बनाएगी, लेकिन कुछ मामलों में आप उदासीन रहेंगे, लेकिन संत, लेकिन तेजस्वी। और अगर आप मेहनत करें, एकाग्रचित्त होकर अपने ज्ञान की प्राप्ति करें, नॉलेज को बढ़ाएं, तो ज़बरदस्त बुद्धि आपके अंदर आएगी, नॉलेज आएगी और बहुत ज्ञानवान व्यक्ति आप होंगे। आपको आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा, अपने आप को आप जान पाएंगे, आप कौन हैं, क्या करने इस जीवन में आए हैं और क्या रोल आपका होगा, किस लिए आप आए हैं, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं अपना छाप आप छोड़ेंगे। दूसरी बात अगर इसमें देखेंगे तो इस रेखा को जरा ध्यान से आप देखो तो इसमें मछली का आकार बन रहा है, ठीक है ना। मछली का आकार इसमें बन रहा है और किस पर्वत पे? शनि पर्वत पे।
मत्स्य आकार का अलग-अलग पर्वतों पे अलग-अलग प्रभाव होता है। तो कहीं ना कहीं न्यायप्रिय रहेंगे, अनुशासन आपके अंदर आगे चलकर बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन रहस्यमय विद्याओं का नॉलेज भी रहेगा, जैसे कुंडली है या जो है हस्तरेखा है, इसकी तरफ आकर्षित भी रहेंगे, या कोई अन्य चीज़ है, जो भी रहस्यमयी चीज़ें हैं उनका ज्ञान भी आपको अच्छा रहेगा और एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व भी जीवन में बना रहेगा। लेकिन एक बहुत अच्छी चीज़ है, शत्रु आपको कभी भी परास्त नहीं कर पाएंगे। अब ये सब किस लिए हो रहा है, आप एक चीज़ देखिएगा जरा ध्यान से, फिर मैं आपके राजयोग पे आता हूँ और थोड़ी सी चीज़ें मुश्किलें हैं उनकी तरफ भी आता हूँ, ठीक है ना। अपने लक्ष्य को निर्धारित करके चलेंगे तभी जीवन में सफलता है। कभी कहेंगे मैं व्यापार कर रहा हूँ, कभी कहेंगे नौकरी कर रहा हूँ, कभी करें कहेंगे मैं फलाना काम कर रहा हूँ, तो जिस चीज़ के लिए आप बने हैं वो चीज़ आप नहीं कर पाएंगे। वैसे बहुत अच्छा राजयोग जीवन में है, लेकिन इसके लिए आपको मेहनत करनी होगी। अब यहाँ पे देखिएगा आप ध्यान से, ये आपकी हृदय की रेखा है, ये हृदय की रेखा है और इसमें एक भाग ये दिखाई दे रहा है और बृहस्पति की तरफ ये देख रहा है। देवताओं का गुरु है जो, ये देवगुरु बृहस्पति है। यहाँ पे जो देवता बैठे हुए हैं, इस तर्जनी उंगली के मूल में जो देव है, ये देवताओं के भी गुरु है, आचार्य ग्रह है, ऋषि ग्रह है। ये देवताओं के, ब्राह्मणों के और ऋषियों के गुरु है, ठीक है ना। तो गुरु मतलब सबसे बड़ा, गुरु से बड़ा कोई नहीं होता, देवता भी नहीं होता है। तो यहाँ पे विष्णु का तिलक बनने, इसका मतलब है कि आप अगर अच्छी राह पर चलेंगे, जीवन में अच्छा कार्य करेंगे, तो किसी भी काम में आपको अवश्य सफलता मिलेगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान भी पाएंगे। अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती होगी। दूसरा, इसका मतलब है आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत हैं, जिनसे आपका शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, ठीक है ना, जो आपके शरीर के पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, अष्टाचक्र हैं, नवद्वार हैं, पंच महाकोश हैं, ठीक है ना, उसमें भी ब्रह्मरंध्र और अन्नकोश। इनके अनुसार अगर देखा जाए तो जो आपके इष्ट देव हैं वो भगवान विष्णु हैं, भगवान नरसिंह हैं। चाहे आप बद्री नारायण की सेवा करें, चाहे भगवान नरसिंह की सेवा करें, ठीक है ना, आपके इष्ट देव वही है। और जितनी शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी दिव्यता और उतनी ही भव्यता की आप प्राप्ति करेंगे, ठीक।
और ये रहस्यमय ज्ञान जो है ना, वो जो वाक सिद्धि है ना, जैसे हम लोग बोलते हैं किसी का भविष्य देखते हैं ना हाथ देखकर, आपके अंदर ये ऑटोमेटिक है। और उम्र बढ़ने के साथ साथ आप तो बिना हाथ देखे, बिना कुछ देखे लोगों के चेहरा देख के ही बता सकते हैं कि आपके जीवन में क्या घटित होने वाला है, आपका जो है भविष्य कैसा रहेगा, आपका भूतकाल कैसा था, आप किस लाइन में जाए तो आपको फ़ायदा होगा। मानी आपके अंदर वाक सिद्धि बहुत बड़ी अच्छी है, बड़ी दुर्लभ सिद्धि आपके अंदर दिखाई दे रही है। और ये उन लोगों के अंदर होती है जिनके वंश में भगवान नरसिंह की बहुत बड़ी कृपा होती है, साक्षात कृपा होती है भगवान बद्री नारायण की। भू वैकुंठ मानी इस भूमि में जो वैकुंठ है वहाँ पे जो भगवान निवास करते हैं, जिनका मंदिर हो, उनकी साक्षात कृपा आपके ऊपर है। तो एक दुर्लभ सिद्धि है वाक सिद्धि, उसका प्रभाव आपके जीवन में स्पष्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखेंगे आपकी हथेली में राजयोग बन रहा है, क्या फलित करता है ये राजयोग, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पे। ये देखिएगा, ये है मरकरी का माउंट, बुद्ध का पर्वत इसको कहते हैं, इसी से बुद्धादित्य राजयोग बनता है। इसमें जो उंगली है आपकी, ये पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ, ठीक है ना। धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी, इसका आगे चलकर लाभ भी होगा और ये इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है, ये बहुत अच्छा है। अगर आप व्यापार करते हैं तो धीरे-धीरे व्यापार में उत्कृष्टता की प्राप्ति होगी। अगर आप नौकरी करते हैं, चाहे सरकारी नौकरी हो चाहे प्राइवेट नौकरी हो, तो कहीं ना कहीं अधिकारी लेवल का व्यक्तित्व रहेगा, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, अच्छी सफलता की प्राप्ति होगी। दो कारणों से आपके जीवन में अच्छी सफलता दिखाई दे रही है। एक तो इसमें दो लकीरें हैं, इसका मतलब है कि अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण आपके अंदर है उसके कारण आप सफल होंगे। दूसरा, आपके अंदर जो कम्युनिकेशन स्किल्स है इसके दम पे आप सफल होंगे। अब यहाँ पे ये उंगली देखें, ये पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ, मिडिल फिंगर की तरफ। तो यश पाने की इच्छा, प्रसिद्धि पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत अच्छे आपके अंदर है। और यहाँ पे देखेंगे तो इससे बड़ी है और इससे छोटी है।
तो इसका मतलब क्या है? रिस्क लेने की ताकत रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत रहेगी। अब जब व्यक्ति रिस्क लेता है तो जरूरी नहीं वो सफल हो, असफलता भी तो झेलनी पड़ती है, नुकसान भी झेलना पड़ता है, लेकिन उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी आपके अंदर रहेगी, जिसको हिम्मती स्वभाव कहते हैं। अब इसी से राजयोग बनता है। जब भी हमारी हथेली में इस प्रकार से ये रेखा, ये उंगली, इस उंगली के पहले पौरवे तक पहुंच रही हो, ये सूर्य की उंगली बृहस्पति की उंगली से बड़ी हो, मिडिल फिंगर से छोटी हो और बृहस्पति पर्वत इस प्रकार से सुंदर स्थिति में हो, तो 99.9% मामले में ऐसे लोग सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्रों में कार्य करने वाले होते हैं। और इन लोगों को समय रहते अपनी पढ़ाई पे विशेष ध्यान देना चाहिए और अपना लक्ष्य सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्रों में बनाना चाहिए। अब किन क्षेत्रों में? बृहस्पति से संबंधित क्षेत्रों में, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो या कानून का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में ये लोग अगर मेहनत करते हैं और एकाग्रचित मन से जो है चीज़ों को लक्ष्य लेके चलते हैं तो ज़रूर सफल होते हैं। और उसमें भी खास अगर बृहस्पति इस प्रकार से सुंदर हो तो ऐसा बृहस्पति वास्तव में विद्या है, संतान है, पत्नी है, भाग्य है और धर्म है, इतनी सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। लेकिन ऐसे बृहस्पति में एक कमी भी आती है, ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा अनुशासन प्रिय हो जाते हैं तो सामने वाले उन्हें अभिमानी समझने लगते हैं। इससे आपको बच के चलना है। और कहते हैं इस प्रकार का बृहस्पति पर्वत कुंडली में या तो लग्न का होता है या तो जो है केंद्रवृत्ति होता है और सवा लाख दोषों को दूर करता है हथेली का। महर्षि पराशर कहते हैं किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति। ऐसा बृहस्पति पर्वत व्यक्ति में मजबूत शारीरिक गठन देता है, लेकिन कभी-कभी मीठा खाने की प्रवृत्ति को बढ़ाता है। और एक सबसे बड़ी कंफ्यूजन करने वाली चीज इसके अंदर आती है, ऐसे लोगों के पास बहुत सारे मौके आने लगते हैं तो कंफ्यूजन भी ये क्रिएट करता है, ठीक है ना। दूसरी बात है, यहाँ पे आप देखेंगे तो धीरे-धीरे आपकी हथेली में कहीं ना कहीं जो है वर्ग की आकृति बन रही है। अभी नहीं, इसका प्रभाव कम से कम जो है चार वर्ष के बाद ही पड़ेगा, ठीक है ना। और चार वर्ष के बाद का पढ़ने का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं जो है आ, अगर हम यहाँ पे देखें तो इसका मतलब होता है कि व्यक्ति के अंदर कुशल प्रशासक की गुण है। साधारण घराने में जन्म लेकर भी व्यक्ति अगर बहुत अच्छी मेहनत करे, एकाग्रचित्त होकर जो है पढ़ाई करे और उस क्षेत्र में जो है अपने नॉलेज को बढ़ाए और एक लक्ष्य लेके चले, लक्ष्य विहीन ना हो, लक्ष्य लेके चले, तो अत्यंत उच्च पद तक ऐसा व्यक्ति पहुंचता है और पूरे समाज में जो है सम्मान का पात्र बनता है। और व्यक्ति के अंदर ऐसी नॉलेज गेन होती है कि उसकी वो टीचिंग तक दे सके। तो आपके अंदर सब कुछ है, बाकी करना आपको है। देखिएगा, ज्योतिष केवल ये बताता है कि संभावनाएं क्या है। माने किसी को मंत्री बनना हो तो ज्योतिष ये तो बता लेगा आप मंत्री बनेंगे, लेकिन उसके लिए चुनाव आपको लड़ना पड़ता है। अब हथेली में या आपकी कुंडली में मंत्री के योग हैं, लेकिन आपने चुनाव नहीं लड़ा तो आप मंत्री क्या संतरी भी नहीं बन पाएंगे। ध्यान रखें, ठीक है ना। तो ज्योतिष चमत्कार नहीं करता है, ज्योतिष केवल सलाह देने का कार्य करता है कि कम समय में ज़्यादा सफलता किस प्रकार से आपको मिले और आपको किस दिशा की तरफ जाना चाहिए। ठीक, अब देखिएगा, बुधादित्य राजयोग पे थे हम। सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्रों में व्यक्ति को सफलता मिलती है। किन क्षेत्रों में मिलती है? बृहस्पति से संबंधित क्षेत्रों में मिलती है, जो मैंने गिनाया है। अगर एक परसेंट व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में न गया तो फिर ऐसे व्यक्ति को व्यापार की तरफ जाना चाहिए। फिर ये व्यापार में जो है उत्कृष्टता हासिल करते हैं, व्यापार के कारण जाने जाते हैं, व्यापार के कारण इनकी पहचान बनती है। लेकिन समय रहते सबसे पहले इनको जो है अच्छी नौकरी की तलाश करनी चाहिए। यहाँ पे अगर हम मिडिल भाग देखें, ये थोड़ा खराब है आपका। इसका मतलब है चीज़ों में फोकस नहीं बना पा रहे हैं, एकाग्रचित्त मन से कुछ नहीं कर रहे, मन भटक रहा है आपका, आप चीज़ों को लक्ष्य बना के नहीं चल रहे हैं। दूसरा, बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको करना पड़ेगा।
ये उंगली इस प्रकार से झुक रही है तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। ये थोड़ा ज़्यादा झुक रहा है तो इसका ज़्यादा झुकना ये बताता है कि व्यक्ति के अंदर एक समस्या रह सकती है ईगो प्रॉब्लम की। यदि आप ये समस्या दूर करके चलें और अपनी वाणी का ध्यान रखें, कहीं ना कहीं बोलने का ढंग धीरे-धीरे बड़ा कड़वा हो सकता है, थोड़ा दिक्कत भरा बोल सकते हैं, ठीक है ना, थोड़ा बुरा लग सकता है और नर्वस सिस्टम थोड़ा वीक हो सकता है। उसमें भी अगर हाथों में पसीना आ रहा होगा तो थोड़ा सा योगा इत्यादि चीज़ें जरूर करें, लेकिन नॉलेज बहुत अच्छी रहेगी। राजनीति का भी कहीं ना कहीं शौक रहेगा और राजनीति में अगर चले गए तो बड़ा अच्छा भी करेंगे, क्योंकि ये राजनीति के लिए ऐसा अंगूठा बहुत अच्छा होता है। थोड़ा सा झूठ बोलने की प्रवृत्ति होती है, झूठ बोलने की समस्या व्यक्ति के अंदर आ जाती है। और एक चीज़ बहुत अच्छी रहती है ऐसे लोगों के अंदर, ऐसे लोग 42 वर्ष से 52 वर्ष की उम्र में बड़ी सफलता पाते हैं, ये भी स्पष्ट दिखाई देता है ऐसी चीज़ों में। लेकिन फिर भी एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा। मस्तिष्क रेखा क्रिएटिविटी को दिखा रही है, अच्छी यात्राओं की ओर भी इशारा कर रहा है। यहाँ पे जीवन रेखा देखें तो जन्म स्थान से दूर थोड़ा सी तरक्की ज़्यादा दिखाई दे रही है, जन्म स्थान में रहकर उतनी बड़ी तरक्की नहीं दिख रही है। करियर और धन की रेखा बड़ी वीक है, या तो नहीं हो तो बढ़िया है, लेकिन ऐसे अगर कट कट के जाए तो इसका मतलब है थोड़ा करियर में और धन के मामले में पूरी तरह से अस्थायित्व नहीं आ पा रहा है। तो इस अस्थायित्व को प्राप्त करने के लिए लक बहुत ज़्यादा साथ दे तो जो आपके इष्ट देव है इनकी पूरी तरह से शरणागति जाए तो जीवन में लाभ होगा। वर्टिकल रेखाएँ हैं, आगे चलकर जिस काम को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं, थोड़ा सा जो है बहुत अच्छा रहेगा। शुक्र भी आपका शानदार है, इसका आपको लाभ मिलेगा। यहाँ पे दोनों मंगल भी आपके बहुत अच्छे हैं तो एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि भी आपका बहुत अच्छा है, थोड़ा सुबह उठने में आलस्य रह सकता है, इस आलस्य को दूर करें। आपका जो है अगर हम बात करें सूर्य आपका ठीक नहीं है, तो पिता के साथ संबंध अच्छे बनाए रखें। अगर पिता के साथ संबंध अच्छे नहीं रहेंगे, उनके कहने पे जो है विपरीत चलेंगे, तो जीवन में आपको संघर्षों का सामना ज़्यादा करना पड़ेगा, जीवन में सम्मान को ठेस पहुंचेगा और कहीं ना कहीं जो है फिर चीज़ें बिगड़नी शुरू हो जाएंगी। तो इसका थोड़ा सा चीज़ों में ध्यान रखें और एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको ज़रूर करें। बुध बहुत अच्छा है, वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी। छब्बीसवें वर्ष से लेके तीसवें वर्ष के बीच में शादी के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं, अगर विचार करें तो बहुत अच्छा रहेगा। चंद्रमा भी धीरे धीरे बहुत अच्छा हो रहा है। थोड़ा सा जो है कभी-कभी माँ के साथ अनबन रह सकती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है। थोड़ा मन कभी-कभी एक जगह पे स्थिर नहीं रह सकता है, तो थोड़ा सा जो है भगवान शिव की आराधना करें। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण आपको बता दिया है और छोटा सा उपाय, मैं केवल दो क्रियाएं मैं आपको दे रहा हूं, उसको करिएगा, निश्चित ही लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।